आज की इस वीडियो में दोस्तों हम जानेंगे कि सर्दियों में तुलसी के पौधे की केयर हम कैसे करें और तुलसी को सूखने से कैसे बचाएँ। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे Rk gardening YouTube channel पर। मैं हूं आपका दोस्त राजेंद्र। आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कुछ ऐसी ट्रिक जिनसे आप अपने तुलसी के पौधे को हरा भरा और घना कर सकेंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तुलसी का पौधा लगभग हर घर में पाया जाता है। इसके लाभदायक औषधीय गुण भी हैं इसमें, जो कि आयुर्वेदिक में बहुत ही काम आती है। दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं तुलसी के पौधे की कि आप सर्दियों में तुलसी के पौधे की देखभाल किस तरह से कर सकते हैं। तो दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं तुलसी की केयर टिप्स के बारे में। दोस्तों सर्दियों में तुलसी का पौधा अपनी ग्रोथ को बहुत ही कम कर देता है और डोरमेंसी में चला जाता है। दोस्तों इससे हम कैसे बचें और तुलसी को हरा भरा और घना कैसे रखें, तो आप इस वीडियो को पूरा देखें। क्योंकि दोस्तों सर्दियों में तुलसी बहुत ही ज़्यादा सूखने लगती हैं, इनकी जो पत्तियां हैं वो सभी गिर जाती हैं। ऐसे ही धीरे धीरे करके हमारा पौधा पूरा ख़त्म हो जाता है। तो दोस्तों हमें क्या करना है कि समय पर इस पौधे की हमें पिंचिंग भी करनी है, और ताकि जो पौधा जो सीड पॉट बनाने में अपनी एनर्जी को लगाता है वो सभी एनर्जी को पत्तियों में लगाएगा। इस पर नई ग्रोथ की शुरुआत होगी जब दोस्तों हम इस पौधे की पिंचिंग कर देंगे। तो दूसरी बात यह है दोस्तों, सर्दियों में तुलसी के पौधे में हमें पानी बहुत ही कम देना है। दोस्तों यदि हम इस तुलसी के पौधे में ज़्यादा पानी देंगे, सर्दियों की वजह से मिट्टी में भी नमी रहती है, तो इसलिए ये गलने के चांसेस भी बन जाते हैं। तो दोस्तों ये हमें ध्यान रखना है कि तुलसी के पौधे में हमें पानी कम देना है। दूसरी बात यह है दोस्तों कि जब इस पर सीड पॉट बन जाए हैं पूरी तरह से, यानी कि इसकी मंजरियाँ तुलसी के पौधे की, यदि आप बीज बनाना चाहते हैं तो आप बना सकते हैं, और यदि इसकी आप पिंचिंग कर दें तो पौधा की जो एनर्जी है वो सभी पौधे पर लगेगी, नई शाखा का चुनाव होगा। तो दोस्तों अभी मैं इससे सीड पॉट नहीं लेना चाहता हूं, तो मैं चलिए जल्दी से अब तुलसी के पौधे की अच्छे से एक बार पिंचिंग किए देता हूं। दोस्तों पंद्रह दिन में आप एक बार इस चीज़ को कर देंगे इसकी यानी पिंचिंग, तो आपकी तुलसी के पौधे की जो ग्रोथ होगी वो बहुत तेज़ी से निकल के आएगी। दोस्तों आपको कुछ इस तरह से इसकी पिंचिंग कर देनी है ताकि जो पौधा अपनी एनर्जी को वेस्ट ना लगाए। जब आप ऐसा कर लेंगे तो तुलसी का पौधा हरा भरा घना भी रहेगा। तो दोस्तों इस तरह से हमें तुलसी के पौधे की पिंचिंग कर देनी है। तो ये देखिए दोस्तों, अब इसके बाद में पंद्रह दिन बाद फिर इसकी एक बार पिंचिंग कर दूंगा। तो दोस्तों देखिए यहाँ से मैंने इसके जो कि सीड पॉट है वो मैंने पूरी तरह से तोड़ दिए हैं, यानी इसकी पिंचिंग कर दी है। दोस्तों अब जान लेते हैं इस पौधे के लिए मिट्टी में जो गर्माई रहनी चाहिए हमारे तुलसी के पौधे के लिए, वो सर्दियों में नहीं मिल पाती है। तो दोस्तों, हम कुछ ऐसे फर्टिलाइज़र लेकर आए हैं जिससे कि आपकी तुलसी का पौधा भी हरा भरा रहेगा और मिट्टी में भी गर्माई रहेगी, तभी हमारे पौधे की अच्छे से ग्रोथ हो पाएगी। तो चलिए दोस्तों, अब हम जान लेते हैं उन फर्टिलाइज़र के बारे में जो हमने यहाँ पर इस तुलसी के पौधे के लिए लिए हुए हैं। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो आप देख रहे हैं, ये हमने फर्टिलाइज़र बनाने के लिए कुछ पानी लिया हुआ है। ये हमने 250 ग्राम पानी लिया हुआ है। दूसरी चीज़, हमने एक स्प्रे बोतल ली है, इसका हम स्प्रे भी करेंगे तुलसी के पौधे पर, ताकि हमारी तुलसी सर्दियों में डोरमेंसी में ना जाए और तुलसी का पौधा हरा भरा घना रहे। तो दोस्तों, आप ये जो देख रहे हैं, हमने एक चम्मच में ये हमने सल्फ़र ली हुई है। दोस्तों, सल्फ़र का काम ये है, हमारे पौधे की जो मिट्टी ठंडी हो जाती है सर्दियों के मौसम में, पौधा पूरी तरह से ग्रोथ नहीं कर पाता है, तो ये काम करेगी हमारे पौधे पर। जब हम इसका स्प्रे भी करेंगे कि पौधे में ये गर्माई बना देगी, और जब पौधे में और मिट्टी में गर्माई रहेगी तो पौधा बहुत तेज़ी से ग्रो करने लगेगा। तो ये देखिए दोस्तों, हमने ये आधा चम्मच इसमें सल्फ़र डाल दी है पानी में। अब इससे हम पूरी तरह से एक बार इसे घोल लेंगे और घोल कर इसे हम तुलसी के पौधे पर स्प्रे कर देंगे और उसके बाद में हम इस तुलसी के पौधे में भी डाल देंगे। तो ये देखिए, ये घुलकर पूरी तरह से पानी में तैयार हो चुका है। अब जान लेते हैं दूसरे खाद के बारे में। तो ये देखिए दोस्तों, सामने जो आप देख रहे हैं मेरे हाथ में, ये हमने नीम के पत्तों की खाद ली हुई है। इसे हम तुलसी के पौधे में डाल लेंगे। दोस्तों, तुलसी के पौधे की पहले आपको गुड़ाई करनी है, तब जाके ये नीम की पत्ते की खाद डालनी है। दोस्तों, मैंने इसकी दो दिन पहले ही गुड़ाई कर दी है, आप देख रहे हैं। तो अब इसमें मैं जल्दी से डाले देता हूँ। यदि आपने गुड़ाई कर ली हो पहले तो आप डाल सकते हैं। आपको नीम के पत्ते की खाद केवल पचासी ग्राम लेनी है और आपको अपने गमले में डाल देनी है। तो ये देखिए दोस्तों, हमने ये पचासी ग्राम ले ली है, यानी कि पौधा और गमले के अनुसार से। यदि आपका गमला बड़ा है और पौधा भी बड़ा है तो आप ज़्यादा भी ले सकते हैं। तो दोस्तों, अब इसे हल्के हाथ से इसे हम मिक्स कर देंगे। ये देखिए दोस्तों, हमने पूरी तरीके से ये मिक्स कर दी है। अब इसे स्प्रे बोतल में अब इसे हम भर लेंगे, जो कि हमने इसमें सल्फ़र गोली हुई थी। दोस्तों, सल्फ़र का पानी आप फूलों वाले किसी भी पौधे में आप इसे दे सकते हैं। पौधे में गर्माई रहेगी, पौधा हेल्दी रहेगा और पौधे पर फूल आने के और फल आने के चांसेस बहुत बढ़ जाएंगे। अब इसे हम एक बोतल के अंदर भर लेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, हमने कुछ डाल लिया इसमें, जो कुछ बचा हुआ है उसे हम तुलसी के पौधे में डाल देंगे। अब इसका हम तुलसी के पौधे पर जल्दी से स्प्रे किए लेते हैं।
दोस्तों, तुलसी के पौधे पर हमें स्प्रे इस तरीके से करना है, गलती से भी कोई हमसे शाखा छूट ना जाए। जब दोस्तों हम पूरी तरह से इस पर स्प्रे कर लेंगे तो पौधा हमारा हेल्दी रहेगा और दोस्तों इसे हम धूप में रख देंगे। जब दोस्तों शाम का टाइम हो जाएगा तो हमें करना क्या है, इसे किसी चीज़ से कवर कर देना है। यानी इस पर आप तावल डाल सकते हैं या आपके पास कुछ और हो उसका भी मदद लेकर आप इसे ढक सकते हैं ताकि इस पर जो ओस है वो ना पड़े और कोबरा से ये तुलसी बची रहे। तो दोस्तों ये मैंने स्प्रे पूरी तरह से कर दिया है। अब इस सल्फ़र के पानी को हम तुलसी के पौधे में डाल रहे हैं। तो ये काम आपको दोस्तों करना है। अब इसे आप डाल दो, पौधा हरा भरा घना हो जाएगा। दोस्तों आज की हमारी यह वीडियो कैसी लगी आप हमें बताइएगा ज़रूर। दोस्तों अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना आप बिल्कुल भी ना भूलें। तो दोस्तों हम आपसे अगली वीडियो में फिर मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ। Thank you.